नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, पाकिस्तान से बहुत ज्यादा बड़ी खबर आ रही है। दरअसल मैंने आपको कल शाम बताया था कि पाकिस्तान से जितने भी चीनी शिक्षक हैं, चीन के जितने भी प्रोफेसर हैं, चीनी सरकार उन्हें वापस बुला रही है आतंकियों का खतरा देखते हुए। इतना ही नहीं, सीपैक प्रोजेक्ट की जो अथॉरिटी है उसे भी बर्खास्त करने की रिपोर्ट आ रही है। और जैसे ही ये खबर आई उसके दो घंटे बाद एक और न्यूज आ गई कि पाकिस्तान के नए प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ ने चीन के प्रधानमंत्री ली केकियांग से बात करी है फोन पर। और पाकिस्तान ने चीनी सरकार को कल शाम को यह कहा कि हम आपके नागरिकों की सुरक्षा और बढ़ा रहे हैं, हम आपके नागरिकों को एक खरोच तक नहीं आने देंगे पाकिस्तान में। ऐसे में आपने जो फैसला लिया है अपने शिक्षकों का, अपने प्रोफेसरों को वापस बुलाने का, इसे आप रद्द कर दीजिए। लेकिन इससे पहले कि चीन कोई फैसला ले पाता, इस फोन कॉल के कुछ ही घंटे बाद कराची के अंदर ही एक और जबरदस्त अटैक हुआ है और इस हमले में कई लोगों के मरने की खबर है, साथ ही बहुत सारे लोग इंजर्ड भी हुए हैं, ऐसी रिपोर्ट लगातार आ रही है। और बताया जा रहा है कि इस हमले ने तो चीनी सरकार का पूरा मोराल ही तोड़ दिया है। जो उनका थोड़ा बहुत मन था पाकिस्तान में रहने का, वो भी अब जाता रहा। ऐसे में अब चीनी सरकार अपने नागरिकों को और तेजी से पाकिस्तान से निकालना शुरू कर सकती है और ये पाकिस्तान के लिए बहुत ज्यादा बड़ा और करारा झटका होगा, क्योंकि इसका मतलब साफ है कि अब चीन का पाकिस्तान में कोई इंटरेस्ट नहीं बचा। और अगर इंटरेस्ट नहीं है तो पाकिस्तान को भविष्य में चीन से ना तो कोई लोन मिलेगा, ना ही पैसे की मदद मिलने वाली है। इतना ही नहीं, जो पाकिस्तान की नई सरकार है इस पर लगातार आरोप लग रहे हैं कि एक प्रो यूएसए की सरकार है। ऐसे में चीनी सरकार को और ज्यादा डाउट है इस नई सरकार पर। और तमाम एक्सपर्ट का यही मानना है कि अगर चीन पाकिस्तान में रहेगा तो बस एक ही शर्त होगी कि चीनी सेना पाकिस्तान में उतरे, अपने प्रोजेक्ट की खुद सुरक्षा करे, अपने नागरिकों की भी खुद ही जान बचाए, वरना पाकिस्तानी सेना और वहां की पुलिस इस काबिल नहीं है कि नागरिकों की सुरक्षा कर पाए। वहीं ऐसे पूरे मामले को देखकर मुझे बहुत गर्व होता है। क्यों? क्योंकि देखिए, पाकिस्तान के अंदर जो मेनली खतरा है ना, वो उनके अंदर से ही है। जो उन्होंने आतंकी खड़े किए हैं वही तो उन्हें आज परेशान कर रहे हैं। वहीं कंपेयर के लिए भारत को आप देखिए, हमें बाहर से भी खतरा है, पाकिस्तान लगातार आतंकी भेजकर हमें परेशान करता रहता है। हमें देश के अंदर से भी खतरा है, क्योंकि हमारे यहाँ पर भी कुछ ऐसे एलिमेंट हैं जो देश विरोधी काम करने से नहीं चूकते। ऐसे हालात में तो हमारे यहाँ पर स्थिति पाकिस्तान से भी ज्यादा खराब होनी चाहिए थी, लेकिन क्यों नहीं हुआ? क्योंकि बॉर्डर पर हमारी सेना ने बहुत बेहतरीन काम किया है और देश के अंदर जो हमारी पैरामिलिट्री है या हमारी जो पुलिस है, भले हमारी पुलिस पर कैसे भी आरोप लगते हों भ्रष्टाचार के या दूसरी चीजों के, लेकिन सुरक्षा के मामले में इन्होंने ओवरऑल अच्छा काम किया है और उसी की बदौलत हमारे यहाँ पर स्थिति पाकिस्तान से लाख गुना बेहतर है और इसीलिए हमें अपनी सुरक्षा एजेंसियों पर बहुत गर्व भी है। लेकिन अब देखने वाली बात यह है कि चीन पाकिस्तान का जो ये सागा है ये कौन सा नया मोड़ लेता है।
आप लोग मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आप इस पूरे मामले पर क्या मानते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you very much for watching video.